Of और From मेक के साथ जुड़ा है ये शब्द। सबसे पहली बात तो हम प्रेपोजिशन नहीं डिस्कस कर रहे हो Of और From, हम बेसिकली फ्रेज पढ़ रहे हैं कि मेक ऑफ कहाँ आता है और मेक From कहाँ आता है। english कह रही है मेक के साथ ऑफ हर उस जगह लगा सकते हो जहां किसी ना किसी तरह के फिजिकल चेंज को दिखाया जा रहा है, जबकि From हर उस जगह लगाइए जहां किसी ना किसी तरह के केमिकल चेंज को। आप साइंस हिंदी में पढ़ते हैं तो रासायनिक और भौतिक परिवर्तन बोला जाता है। फिजिकल चेंज को भौतिक परिवर्तन कहते हैं और केमिकल चेंज को रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। अब भौतिक रासायनिक परिवर्तन का मेन डिफरेंस ये होता है, कोई भी ऐसा बदलाव, कोई भी ऐसा परिवर्तन, कोई भी ऐसा चेंज जो रिवर्सिबल है, रिवर्सिबल यानी वापिस वैसा बन सकता है, वो फिजिकल चेंज होता है, वो भौतिक परिवर्तन होता है। केमिकल चेंज या रासायनिक परिवर्तन का मतलब है जिसे रिवर्स नहीं किया जा सकता, जिसे वापस पहले जैसा नहीं बनाया जा सकता, उसे english कहती है कौन सा चेंज? Chemical change. इनके दोनों के बड़े सीधे सीधे से एग्जाम्पल है। हमने प्लास्टिक से पेन बना दिया, पेन टूटने के बाद भी प्लास्टिक तो प्लास्टिक ही रहेगा, पर हमने दूध से दही बना दिया, दही टूटने फूटने के बाद वापस दूध में बदल नहीं सकती। ये तरीके से आप डिफरेंस कर सकते हो फिजिकल और केमिकल का। जहां जहां बदलाव फिजिकल दिखे ऑफ लगाते चलना।